नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। TGT 2011 कला का ये Solved पेपर है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग और भी प्रीवियस ईयर्स TGT कला का पेपर देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है यूपी TGT कला, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से भी आप लोग प्रीवियस ईयर के पेपर प्लस TGT कला के प्रैक्टिस सेट का वीडियो भी देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें, होशंगाबाद किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये है नर्मदा नदी के तट पर। क्वेश्चन नंबर दो है, अनुकरण ही कला का मूल है किसने कहा? तो ये कहा गया था अरस्तु के द्वारा। क्वेश्चन नंबर तीन है, बादामी की खोज का श्रेय किसे प्राप्त है? तो ये प्राप्त है स्टेला क्रैमिस को। क्वेश्चन नंबर चार है, सिगिरिया गुफा के चित्र किस चित्रकारी से मिलते जुलते हैं? ये मिलते हैं अजंता के। क्वेश्चन नंबर पाँच है, अजंता की वे कौन सी गुफाएं हैं जिनमें आज भी चित्र मिलते हैं? तो वे गुफाएं हैं एक, दो, नौ, दस, सोलह, सत्रह और छः। ये गुफा संख्या है। लगभग दो सौ गुफाएं हैं, लेकिन वर्तमान में देखा जाए तो केवल अजंता में तीस ही गुफाएं हैं। क्वेश्चन नंबर छः है, अजंता की किस गुफा में मणोमुखी राजकुमारी चित्रित है? तो ये है गुफा संख्या सोलह में। क्वेश्चन नंबर सात है, चित्र लक्षणम की रचना किसके द्वारा की गई? तो ये की गई थी नग्नजीत के द्वारा। क्वेश्चन नंबर आठ से आठ है, वात्स्यायन का प्रसिद्ध ग्रंथ कौन सा है? तो इनका प्रसिद्ध ग्रंथ है काम सूत्र। क्वेश्चन नंबर नौ है, आस्टवाल्ट आदर्श वृत्त में रंगते हैं, तो ये रंगते हैं चौबीस रंगों में। क्वेश्चन नंबर दस है, किस वर्ग में कंपन गति सबसे अधिक होती है? तो वह है बैगनी में। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, पोत से आप क्या अनुभव करते हैं? पोत से आप क्या अनुभव करते हैं? स्पर्श ज्ञान इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, रंगत के हल्के व गहरेपन को क्या कहा जाता है? ये कहा जाता है तान कहा जाता है इसको। क्वेश्चन नंबर तेरह है, अंतराल क्या है? तो अंतराल जो है कलाकार का कार्य क्षेत्र है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, परिप्रेक्ष्य कितने प्रकार का होता है? ये है दो प्रकार का परिप्रेक्ष्य होता है, दो प्रकार का। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, कलाकार सामंजस्य उत्पन्न कर सकता है।
तो रेखाओं द्वारा, रूपों द्वारा, रंगों द्वारा उपयुक्त सभी इसमें आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, भारतीय चित्रकला की विशेषता है। तो भारतीय चित्रकला की विशेषता क्या है? अंतःकरण की प्रेरणा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, लावण्य योजना किसे कहते हैं? ये कहा जाता है बाह्य सौंदर्य व्यंजन को। क्वेश्चन नंबर अठारह है, सिंधुवासी किस वृक्ष की पूजा करते थे? तो पीपल की पूजा करते थे सिंधुवासी। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त नर्तकी प्रतिमा किस धातु की बनी है? तो ये बनी है किसकी? कांसा की। क्वेश्चन नंबर बीस है, सिंधु घाटी से प्राप्त मोहरे बनी है। सिंधु घाटी से प्राप्त मोहरे किसकी बनी है? तो ये है मिट्टी की। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला के लेखक कौन थे? इसके लेखक थे जगदीश गुप्त। क्वेश्चन नंबर बाईस है, भीमबेटका गुफा स्थित है कहाँ पर? तो भीमबेटका है आपका मध्य प्रदेश में पड़ेगा ये गुफा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, मिट्टी के बर्तनों का आविष्कार किस काल में हुआ? तो ये हुआ था नवपाषाण काल में। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, प्रागैतिहासिक शिला चित्रों का विषय क्या था? प्रागैतिहासिक शिला चित्रों का विषय क्या था? तो इसका विषय था आखेट, यानी शिकार करना। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, प्रागैतिहासिक चित्रों की धरातल क्या है? इसकी धरातल है शिला। क्वेश्चन नंबर छत्तीस छब्बीस है, पाल शैली में चित्रण का मुख्य विषय क्या रहा? तो इसमें मुख्य विषय था बौद्ध धर्म। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, जोगी मारा गुफा किस पहाड़ी में स्थित है? तो स्थित है रामगढ़ में। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, पाल शैली के संरक्षक कौन थे? तो पाल शैली के संरक्षक थे पाल शासक। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, चैत्य को कहा जाता है। तो चैत्य को क्या कहा जाता है? इसको पूजा घर कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर तीस है, अजंता की सर्वप्रथम बनी प्रतिलिपियां कहाँ प्रदर्शित हुई? ये प्रदर्शित हुई थी क्रिस्टल पैलेस इंग्लैंड में। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, बिना तुलिका की सहायता से कौन से रंग प्रयोग किए जाते हैं? ये पेस्टल रंग प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, तीव्र प्रकाश को कहा जाता है। तीव्र प्रकाश को हाईलाइट कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, गर्भ रंग कौन सा है? गर्भ रंग कौन सा है? इसमें नारंगी भी है, लाल भी है, पीला भी, उपयुक्त सभी भी। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, प्रमाण निर्धारण में ताल या इकाई क्या है? तो वह है ताल एक सिर है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, मुगल चित्रकला की शासक के काल में अपनी चरम पराकाष्ठा पर पहुंची। ये पहुंची थी जहांगीर के काल में। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, अजंता के चित्रों की चित्रण विधि क्या है? इसकी चित्रण विधि है फ्रेस्को तकनीकी। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, वर्ण क्या है?
तो वर्ण जो है एक प्रकार का प्रकाश की संपत्ति है। वर्ण क्या है? प्रकाश की संपत्ति है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, भारतीय चित्रकला में ऋतु संबंधी चित्रों को क्या कहते हैं? तो इसको कहा जाता है बारह मासा। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, 1844 में सर्वप्रथम कलाकार ने अजंता के चित्रों की प्रतिलिपियां तैयार की। तो ये प्रतिलिपियां तैयार की, इसका नाम था रॉबर्ट गिल। रॉबर्ट गिल इनका नाम है। क्वेश्चन नंबर चालीस है, घायल सुअर का गुफा चित्र कहाँ है? ये आपको मिलेगा मिर्जापुर में, उत्तर प्रदेश में पड़ता है ये। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, पंचमढ़ी क्षेत्र के चित्रों को प्रकाश में लाने का श्रेय किस विद्वान को प्राप्त है? तो ये विद्वान है D H Gordon. Question number बयालीस है, अजंता की गुफाएं किस राज्य में है? तो ये आपके महाराष्ट्र में है। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, बाघ जिले बाघ जिले में स्थित बाघ गुफा किस राज्य में स्थित है? तो ये आपके मध्य प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, बाघ की किस गुफा में सर्वाधिक चित्र बने हैं? तो ये गुफा दूसरी और चौथी की। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, दुसाला ओढ़े योगी की मूर्ति किस खुदाई से प्राप्त हुई है? तो ये प्राप्त हुई है मोहनजोदड़ो से। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, कौन सी रूप पद्र कला नहीं है? तो वो है संगीत कला। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, कैलाश मंदिर के मध्य स्थापित है। तो ये शिवलिंग स्थापित है मध्य में। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, कला में मनुष्य अपनी अभिव्यक्ति करता है, यह विचार किसका है? तो ये विचार है रविंद्रनाथ टैगोर का। क्वेश्चन नंबर उनचास है, फंड संबंधित है, फंड संबंधित है किससे? राजस्थानी लोक कला से। क्वेश्चन नंबर पचास है, आप किन दो रंगों को मिलाकर लगभग काला रंग बनाएंगे? तो वो दो रंग है भूरा और नीला। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, काजोल क्या है? तो काजोल सॉरी काजोल नहीं है, कोलाज है। कोलाज क्या है? तो कोलाज जो है टुकड़ों का संयोजन है। क्वेश्चन नंबर बावन है, मुगल शैली में रंग किससे बनाए जाते हैं? तो ये बनाए जाते हैं किससे? खनिज से। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, बौद्ध धर्म का मुख्य बुद्ध मंदिर प्राप्त हुआ है। तो ये प्राप्त हुआ कहाँ से? बिहार से। क्वेश्चन नंबर चौवन है, इनमें से चित्रामिक कला कौन सी है? तो वह है मूर्ति कला। क्वेश्चन नंबर पचपन है, मुगल शैली की नींव किसने रखी थी? तो मुगल शैली की नींव रखी थी हुमायूं ने। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, जयपुर शैली पर सर्वाधिक प्रभाव किस शैली का है? ये सबसे ज़्यादा प्रभाव मुगल शैली का। क्वेश्चन नंबर संतावन है, हाडा राजाओं की राजधानी रही, तो हाडा राजाओं की राजधानी कहाँ पर थी? बूंदी। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, ढोला मारू विषयक चित्र किससे संबंधित है? ये संबंधित है मेवाड़ शैली से। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, अपभ्रंश शैली में अंग प्रत्यंग बने हैं, तो ये बने हैं किससे? स्थिर और जकड़े हुए। क्वेश्चन नंबर साठ है, भीमबेटका की खोज हुई थी, तो इसकी खोज की गई थी उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, स्वर्णिम विभाजन सिद्धांत कहाँ के कलाकारों का विकसित किया गया है? तो ये विकसित किया गया है यूनान के कलाकारों का। क्वेश्चन नंबर बासठ है, वह कौन सा कलाकार है जो भैंसों के कलाकार के नाम से प्रसिद्ध है? तो वह है परमानंद चोयल। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, किशनगढ़ शैली का प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? ये थे निहाल चंद्र। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, राजस्थानी शैली का दूसरा नाम क्या है? इसका नाम है हिंदू शैली। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, बंगाल की लोक कला जी एन टैगोर की चित्रकला कैसे दिखाई देती है? कैसी दिखाई देती है ये पूछा जा रहा है। तो ये धनवादी दिखाई देती है। क्वेश्चन नंबर छाछठ है, एचिंग क्या है? तो एचिंग जो है एक प्रकार की ग्राफिक तकनीकी होती है ये। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, जैन शैली को पश्चिम भारतीय शैली किस विद्वान ने कहा? तो ये कहा गया था किसके द्वारा? आनंद कुमारा स्वामी द्वारा। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, मेवाड़ शैली की प्राचीनतम कृति कौन सी मानी जाती है? तो ये मानी मानी जाती है सुपासनाचार्यम। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, फुलकारी कला क्या है? तो फुलकारी कला क्या है? तो यह एक प्रकार की शिल्प कला है। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, फड संबंधित है, तो फड किससे संबंधित है? तो ये है राजस्थानी लोक कला से। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, असीत कुमार हलदार और नंदलाल बोस ने किस समय में बाघ की प्रतिलिपियां बनाई थी? तो ये बनाई थी 1921 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, किन दो शैलियों के समन्वय से मुगल कला का आरंभ हुआ है? तो ये आरंभ हुआ है हिंदू और ईरानी। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, उस्ताद मंसूर की सर्वश्रेष्ठ कृतियां हैं, तो इसकी सर्वश्रेष्ठ कृतियां कौन सी है? तो वह है टर्की कोक, मोर मोरनी, लाल फूलों की समूह, इनमें सभी सभी सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, शेख फूल सूफी संत किसने चित्रित किया? शेख फूल सूफी संत किसने चित्रित किया? ये चित्रित किया था बिशन दास ने। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, आईने अकबरी के रचयिता कौन है? इसके रचयिता हैं अबुल फजल। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, दीपर संबंधित है, दीपर संबंधित है किससे? तेल चित्रण से। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, भारतीय घनवादी शैली के प्रथम चित्रकार थे, तो प्रथम चित्रकार थे गगनेंद्र नाथ टैगोर।
क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, डोगरा आर्ट गैलरी कहाँ है? तो डोगरा आर्ट गैलरी जम्मू में है। क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, अजंता के चित्र एवं मूर्ति किस धर्म से संबंधित है? तो यह धर्म है बौद्ध धर्म से। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, विख्यात चित्रकार राजा कवि वर्मा ने तैल चित्रक सीखी, ये सीखी थी थियोडोर जॉनसन से। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, मेवाड़ शैली का प्रमुख केंद्र कौन सा था? तो मेवाड़ शैली का प्रमुख केंद्र था उदयपुर। क्वेश्चन नंबर बयासी है, किस प्रदेश की चित्रित हवेलियां विख्यात हैं? ये विख्यात हैं राजस्थान की। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, राजस्थानी लघु चित्रण में किस प्रकार के रंग का प्रयोग हुआ है? तो ये प्रयोग हुआ है टेम्परा का। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, चित्रकला की किस शैली को रंगों का काव्य कहा जाता है? तो वह शैली है जिसका नाम है कांगड़ा। क्वेश्चन नंबर पचासी है, किशनगढ़ शैली का प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? इसका था निहाल चंद्र। क्वेश्चन नंबर छियासी है, जैन चित्रकला का प्रसिद्ध स्रोत बताएं। तो जैन चित्रकला का प्रसिद्ध स्रोत है कल्पसूत्र। क्वेश्चन नंबर सतासी है, चारकोल क्या है? तो चारकोल एक प्रकार का कोयला है। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी है, म्यूरल क्षेत्र में किस कलाकार की ख्याति है? तो वह है सतीश गुजराल की। क्वेश्चन नंबर नवासी है, देवलाली कर से हुसैन ने कहाँ पेंटिंग की शिक्षा ग्रहण की थी? ये की थी कहाँ पर? इंदौर में। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, भारत के प्रथम प्रभाववादी कलाकार का नाम बताओ। तो इनके नाम है N S Bendre. Question number इक्यानवे है, हलदार की मधुरता का महान स्मारक कौन सा चित्र है? तो इनकी है the flame of music. Question number बानवे है, नागरीदास ने बनी ठनी चित्रण किस रूप में किया? तो ये राधा के रूप में किए थे। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, बोधिसत्व पद्मपाणि का चित्र अजंता की किस गुफा में है? तो ये गुफा संख्या एक में है, गुफा संख्या एक में। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, राजस्थानी चित्रकला का आरंभिक स्वरूप किस शैली से प्रभावित है? तो वह है अपभ्रंश शैली से। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है, राजपूत पेंटिंग नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक हैं आनंद कैटिस कुमार स्वामी। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, हरिपुरा में कांग्रेस के अधिवेशन के पंडाल को सजाने का कार्य किस कलाकार ने किया था? ये किया गया था नंदलाल बोस के द्वारा। क्वेश्चन नंबर संतानवे है, किस चित्रकार के चित्र रंगमंच से युक्त हैं? तो वह है राजा रवि वर्मा। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, देवी राय चौधरी कौन हैं? देवी राय चौधरी एक मूर्तिकार हैं। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, कौन सा प्रसिद्ध कलाकार जो अपने उपनाम मास्टर मोसाय के नाम से प्रसिद्ध हुआ? तो ये कलाकार का नाम है नंदलाल बोस। क्वेश्चन नंबर सौ है, अजंता में परिप्रेक्ष्य का किस रूप में प्रयोग हुआ है? तो ये प्रयोग हुआ है किस रूप में? काल्पनिक रूप में। बीस का राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर 101 है, बादामी की गुफा किस राज्य में स्थित है? तो यह है कर्नाटक में। क्वेश्चन नंबर 102 है, आर एन टैगोर के चित्रों की प्रथम प्रदर्शनी 1930 में हुई थी, तो ये हुई थी कहाँ पर? पेरिस में। क्वेश्चन नंबर 103 है, एलोरा किस राज्य में स्थित है? तो ये है आपके महाराष्ट्र में। क्वेश्चन नंबर 104 है, शीतलवान शीतलवासन की गुफाएं किस नदी किनारे स्थित है? तो वह नदी है कावेरी नदी। क्वेश्चन नंबर 105 है, एलोरा का प्रमुख मंदिर कौन सा है? तो एलोरा का प्रमुख मंदिर है कैलाश मंदिर, राष्ट्रकूट कृष्ण प्रथम द्वारा बनवाया गया था इसको। क्वेश्चन नंबर 106 है, बाघ गुफा में रंग महल किस नंबर की गुफा है? तो वह है चौथी नंबर की गुफा में। क्वेश्चन नंबर 107 है, सिगिरिया गुफा के चित्र किसकी चित्रकला से मिलते जुलते हैं? तो ये मिलते जुलते हैं किसकी चित्रकला से? अजंता से। क्वेश्चन नंबर 108 है, बाघ में कुल कितनी गुफाएं हैं? बाघ में जो है कुल 9 गुफाएं हैं। क्वेश्चन नंबर 109 है, अजंता का सर्वश्रेष्ठ कार्य किस काल में हुआ? तो ये हुआ था वाकाटक के काल में। क्वेश्चन नंबर 110 है, अमृता शेरगिल ने अपना स्टूडियो कहाँ बनाया? ये बनाए थे पेरिस में। क्वेश्चन नंबर 111 है, अवनींद्र नाथ ने जिस छोटे से स्कूल की स्थापना की वह किस नाम से विख्यात हुआ? तो बंगाल के नाम से। क्वेश्चन नंबर 112 है, बाज का चित्रण किसने किया था? तो इसका चित्रण किया था मंसूर ने। क्वेश्चन नंबर 113 है, कोटा शैली के प्रसिद्ध चित्र हैं, इसके प्रसिद्ध चित्र है पशुओं का शिकार। क्वेश्चन नंबर 114 है, डीपी राय चौधरी की प्रसिद्ध कृति मूल मूर्ति शिल्प श्रम की विजय किस स्थान के संरक्षण में है? यह है राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली के, सर राष्ट्रीय नहीं होगा इसमें, राष्ट्रीय आधुनिक संग्रहालय नई दिल्ली के, यहाँ पर आधुनिक जुड़ा है, राष्ट्रीय आधुनिक संग्रहालय नई दिल्ली के। क्वेश्चन नंबर 115 है, किसके संरक्षण में हमजामना मा हमजा नामा का चित्रण हुआ? हमजा नामा का चित्रण हुआ किसके संरक्षण में हुआ था? तो ये हुआ था अकबर के संरक्षण में। क्वेश्चन नंबर 116 है, भारतीय चित्रकला पद्धति नामक पुस्तक लिखी थी, ये लिखी गई थी शैलेंद्र नाथ डे के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 117 है, दो बिंदुओं के बीच की दूरी कहलाती है, तो दो बिंदुओं के बीच की दूरी क्या कहलाती है? रेखा कहलाती है। क्वेश्चन नंबर 118 है, भारतीय चित्रकला की नवीन जागृति के पिता किसे कहते हैं? इसको कहा जाता है अवेंद्रनाथ टैगोर को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 119 है, भाव कला को क्या देता है? भाव कला को क्या देता है? तो भाव जो है कला को लय देता है।
क्वेश्चन नंबर 120 है, कला शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम हुआ था। तो कला शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम हुआ था कहाँ पर? ऋग्वेद में। क्वेश्चन नंबर 121 है, संथाल स्त्रियों को किस कलाकार के प्रमुख रूप से चित्रित किया गया? तो ये चित्रित किया गया था यामिनी राय द्वारा। क्वेश्चन नंबर 122 है, बंगाल शैली के चित्रकारों ने किस तकनीकी का प्रयोग किया? ये तकनीकी थी जिसका नाम था वास। क्वेश्चन नंबर 123 है, किस प्रसिद्ध चित्रकार ने हिमालय चित्रित किया? तो ये चित्रित किए थे निकोलस रोरिक ने। क्वेश्चन नंबर 124 है, दीन इलाही धर्म किसने चलाया? तो ये चलाया था अकबर द्वारा। क्वेश्चन नंबर 125 है, भीमबेटका गुफाएं कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है आपके मध्य प्रदेश में। ये था आपका tgt कला यानी आर्ट 2011 का Solved पेपर, जो 2016 में इसका एग्जाम हुआ था। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।